ICC मेंस क्रिकेट वर्ल कब दोजार तेश में 5 नौवंबर को मुकाबला खेला जागा इंडिया वर्सिस साथ अफ्रिका का ये मुकाबला इडिन गार्डेन कोलकाता एक्टेडिये में खेला जागा दोपर के दो बजे अफ्रिकन टीम की बात की रूफी पहली टीम बन गई है ICC वर्ल कब 2023 में सेमि फानल में क्वालिफाइ करने वाली और वहीं अगर एलिम्ल्याट होने वाली टीम की बात की जाया तो बांगलादेश पहली टीम बनी है वर्ल कब 2023 से बाहर होने वाली फिलाल इंडियन टीम ने अभी कौलिफाई नहीं किया है लेकिन आज का मुकाबला या अफरीका वाला मुकाबला या फिर नीदेलेंड वाला मुकाबला यानि कि बचे हुए तीन मुकाबलों में से एक मुकाबला जितके इंडियन टीम दूसरे टीम बन जाएगी सेमी फानल म जो रेस है वो काफी मज़दार नजर आ रही है क्योंकि पिछला मुकाबला न्यूजलेंड ने बहुत बुरी तरह सहारा तो हारने के साथ ही साथ तीसरे और चोथे नबा के जो स्पॉर्ट है उसको इन्होंने काफी इंट्रेस्टिंग बना दिया है अब देखना होगा आने पर विदियो के माध्यम से भी मेने बताया तो आप जाके मेरे चैनल पर देख लिए कम्यूटि पोस्ट में जब टिकट आयी थी उससे लगवग 90 मिनिट पहले मने इनफॉर्म कर दिया था वीडियो के माध्यम से भी मैंने बताया था short वीडियो के माध्यम से भी बताया था मैंने और community post पर भी मैंने लगा दिया था तो उन्होंने मुझे ये बताया है कि इसकी टिकटे कभी भी आ सकती हैं जैसे कि मैंने पिछली बाइ बता है सिलंका वाले मैच की टिकट की कभी भी भी आ सकती है without any information उन्हें टिकट को open कर दिया था booking के लिए तो इस मैच के साथ भी वही हाल होना है इसकी टिकटे कभी भी भी आ सकती है booking के लिए उमिद ऐसी लगाए जा रही कि जब आएगे टिकेट उससे कुछ दिर पहले इंफर्म किया जाएगा कि भाई हम टिकेटे बुकिंग के लिए डालने मले हैं इतने बज़े तो जितने बज़े भी टिकेटे बुकिंग के लिए डाली जाएगी या जो भी अपडेट नहीं आएगी तो मैं आपको जानकार इलाख देने के कोईसिस करूँगा और उमीद रखे हैं आपकी जब भी टिकेटे इसके बुकिंग के लिए ओपर होगी उससे पहले मैं आपको इंफर्म जरूर करूँगा आने वाले दिनों में कुछ ज़्यादा तस्वीर के लिए हो पाएगी तो फिलाल यह वीडियो आपको पसंदाया उतो लाइक कर दीजगा नहीं पसंदाया उतिस लाइक कर दीजगा चैनल को सब्सक्राइबने किया तो कर सकते हैं सब्सक्राइब इसी तरह की वीडियो देखने के लिए